हनुमानगर के कोट परीसर में उस वक्त अफरा तफरीक का माहूल बन गया जब पेशी पर आए दो गुटों में से एक ने फाइरिंग कर दी जिससे हरिश नामक शक्स की मौत हो गई दरसल हनुमानगर की एडीजे कोट में सोंवार को दो पक्ष तारीक पेशी पर आए हुए थे इन दोनों पक्षों का मारपीट का एक मामला कोट में चल रहा है बताया जाता है कि इसी बीच एक पक्ष के महनता सिंग और दविंदर ने हरिश नामक एक गवाह पर गोली जला द और पुलिस को सूच न दी पुलिस के मौके पर पहुंचने पर आरोपियों को पुलिस के हवाले कर दिया गोली लगने से घंभी रूप से घायल हुए हरिश को जीला अस्पताल में ले जाए गया लेकिन उसने दम तोड़ दिया मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपियों को पकड़ लिया और घरना सल का मौएना किया पुलिस पकड़े के आरोपियों से पुछताज में जुटी हुई है दिन दिहाडे हुए इस घटना करम से आमजन में दहशत का माहूल है वहीं इस घटना ने कोड़ परिसर की सुरक्षा व्यवस्ता पर भी सवाल या निशान लगा दिया है